शुभ प्रभात। शुभ प्रभात। यह तो मेरे मित्र अनूप हैं। बोलो अनूप, आज कैसे रास्ता भूल गए?
रास्ता नहीं भूला शास्त्री सर। मैं यह कहने आया था कि मेरा बेटा आपके कॉलेज में विद्या ग्रहण करने के लिए आता है। इस कारण आप कृपया उसे नैतिकता का पाठ पाने की कोशिश मत किया कीजिए।
ठीक है ठीक है। तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे सुपुत्र को नैतिकता का पाठ नहीं सिखाऊं। मैं तुम्हारी इच्छा के अनुसार करूंगा। लेकिन एक बात है अनूप, यदि मैं उसको नैतिकता नहीं सिखाऊंगा तो उसका परिणाम क्या होगा, यह तुमने सोचा है क्या? अपने अज्ञान के कारण कल को यदि वह कोई गलत चुनाव करता है तो मुझसे शिकायत मत करना।
मैं शिकायत नहीं करूंगा शास्त्री जी। मैंने इस पर काफी सोचा है। मैं चाहता हूं कि मानसिक रूप से विकास करने के बाद मेरा बेटा खुद चुनाव करे कि उसके लिए सही क्या है, गलत क्या है।
ठीक है, ठीक है। आइंदा मैं तुम्हारे सुपुत्र को नैतिक ज्ञान नहीं सिखाऊंगा। उस पर किसी तरह की पाबंदी नहीं लगाऊंगा। जब जब मैं नैतिक मूल्यों और जीवन के आदर्शों को पढ़ा रहा हूँगा तो वह क्लास छोड़कर जा सकता है। मैं बिल्कुल बुरा नहीं मानूंगा।
हाँ, यही तो मैं कहने के लिए आया था। आप उसे किसी भी तरह की नैतिक बातें न सिखाएं। उसे अपने आप बढ़ने दीजिए। उसे अपने आप अपने नैतिक मूल्य तय करने दीजिए।
चलो, तुम्हारे मन का एक मामला तो हल हो गया। इसके अलावा और कुछ कहना चाहते हो क्या?
हाँ, एक बात और है शास्त्री जी, इसमें मुझे आपकी मदद बहुत जरूरी चाहिए। दरअसल मेरे बेटे ने कई बहुत ही नीच और निकम्मे लोगों से दोस्ती कर ली है। वे लोग उसे लगातार बुराई की ओर ले जा रहे हैं। क्या आप मेरे बेटे को सुझाव दे देंगे कि बुरे मित्रों को छोड़ दे और कुछ अच्छे मित्रों से दोस्ती यारी कर ले?
मुझे ऐसा करने में खुशी होगी, लेकिन उसके लिए मुझे पूरी आजादी देने के लिए तुम तैयार हो क्या?
मैंने आपकी आजादी में कब रोक टोक किया है शास्त्री जी? आप जो चाहे कीजिए, लेकिन मेरे बेटे को उन कुकर्मियों से बचा लीजिए।
लेकिन यदि तुम्हारे बेटे को उन कुकर्मियों से बचाना हो तो पहले उसे भले और बुरे का अंतर सिखाना पड़ेगा। तुमने तो आते में ही कह दिया था कि मैं तुम्हारे बेटे को नैतिकता का पाठ न पढ़ाऊं। अब तुम चुन लो, यदि नैतिकता का पाठ पढ़ाना मना है तो मैं बुराई से उसको नहीं बचा सकता, लेकिन उसे बुराई से बचाना हो तो वह नैतिकता का पाठ पढ़ाए बिना नहीं हो सकता।
इसका कारण क्या है शास्त्री जी? जरा स्पष्ट करेंगे क्या?
जरूर जरूर। दरअसल नैतिकता का मतलब ही यह है कि भला क्या है, बुरा क्या है। इस अंतर को जाने बिना तुम्हारा बेटा बुरे को त्याग कर भले को ग्रहण नहीं कर सकता है।
लेकिन तुम तो तुम्हारे बेटे के लिए मेरे नैतिक पाठों का विरोध कर रहे थे। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ?
माफ कीजिए शास्त्री जी, मुझसे समझने में गलती हो गई। आप तो मेरे बेटे के भले का काम कर रहे थे। आप जितना चाहे उसे नैतिकता का पाठ पाए जिससे वो भले और बुरे के बीच का अंतर समझ सके। मुझसे समझने में गलती हो गई जिसके लिए मुझे क्षमा करें।
मुझे खुशी है कि कम से कम अब तुम समझ गए हो कि नैतिकता सिखाए बिना किसी व्यक्ति को बुराई से दूर नहीं रखा जा सकता है। अब मैं तुम्हारे बेटे का पूरा ख्याल रखूंगा। उसे बुरे मित्रों से अलग करने की कोशिश भी करूंगा।
आभार शास्त्री जी, आभार।
प्रभु तुम्हारे साथ रहें मेरे मित्र, और भी कोई जरूरत हो तो जरूर आकर मुझसे मिल लेना।
आभार शास्त्री जी, आभार।